TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Environment Canada की जानिब से टोरंटो में एक बार फिर शदीद बर्फ़ानी तूफ़ान की वार्निंग। शहर में कई दिनों तक बर्फ़बारी का सिलसिला जारी रहेगा। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक तीस सेंटीमीटर तक बर्फ़ पड़ सकती है। कनाडा में ट्रक ड्राइवर्स का शदीद सर्दी में भी एहतजाज जारी। एहतजाज के सबब ओटावा के शहरियों को मुश्किलात का सामना। कुछ मुजाहिरीन होटलों में अपने क़याम में तौसी कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान से गैर मुल्कियों के इनखला के लिए तालिबान और कतर के दरमियान मुआहिदा। जान के ख़तरे से दो चार अफ़गानों का भी इनखला कराया जाएगा। अफ़गानिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ को खोल दिया गया। अमरीका का हूसी हमलों के ख़िलाफ़ जंगी तैयारों के ज़रिए यूएई की मदद का ऐलान। अमरीका का जंगी बहरी बेड़ा और लड़ाका तैयारे अमारात भेजने का ऐलान। अमरीकी वज़ीर दिफ़ा और अबू धाबी के क्राउन प्रिंस के दरमियान गुफ्तगू के बाद तैयारे भेजने का फ़ैसला किया गया। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद अड़तीस करोड़ से तजावुज़ कर गई। अमवात की तादाद सत्तावन लाख आठ हज़ार उनसठ से तजावुज़ कर गई। अमरीका में मोडर्ना वैक्सीन के इस्तेमाल की मंजूरी दे दी गई। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में एक बार फिर शदीद सर्दी और बर्फ़बारी का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में एक बार फिर शदीद सर्दी और बर्फ़बारी का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। एक मौसम सरमा का तूफ़ान जिससे कई दिनों तक शदीद बर्फ़बारी मुतवक्के है, जनूबी ऑन्टेरियो की तरफ बढ़ रहा है। एनवायरनमेंट कनाडा का कहना है कि बर्फ़ से पहले मौसम सरमा के कई खसूसी बयानात जारी किए हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक Niagara Falls, Welland, Saint Catharines, Grimsby, London, Sarnia, Windsor और हैमिल्टन में 30 सेंटीमीटर तक बर्फ़ पड़ने की तवक्को है। ग्रेटर टोरंटो एरिया में लोगों को खबरदार किया जा रहा है कि वो 20 सेंटीमीटर तक की तवक्को रखें। ग्रेटर टोरंटो एरिया के मशरिक के इलाके जैसे किंगस्टन और कॉर्नवॉल में भी 10 से 20 सेंटीमीटर तक पहुंचने की तवक्को है। मुतअद्दिद रोज़ा बर्फ़बारी का सिलसिला बुध को शुरू होने और जुमे तक जारी रहने की तवक्को है। माहौलियात कनाडा ने कहा कि तेज़ी से जमा होने वाली बर्फ़ कुछ इलाकों में सफ़र को मुश्किल बना सकती है और शहरी इलाकों में रश के औकात में ट्रैफिक पर नुमायाँ असर पड़ सकता है। टोरंटो इस तूफ़ान का सामना ऐसे वक्त में कर रहा है जब टोरंटो शहर दो हफ्ते कबल जनूबी ऑन्टेरियो के ज़्यादातर हिस्से को लपेटने वाले बर्फानी तूफ़ान के बाद जमा हो जाने वाली बर्फ़ को हटा रहा है।
कनाडा में ट्रक ड्राइवरों और शहरियों का शदीद सर्दी में भी एहतजाज जारी। एहतजाज के सबब ओटावा के शहरियों को मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा में ट्रक ड्राइवर्स और शहरियों का शदीद सर्दी में भी एहतजाज जारी। एहतजाज का सबब ओटावा के शहरियों को मुश्किलात का सामना है, लेकिन जो लोग बाकी हैं उनका कहना है कि वो तमाम पाबंदियाँ ख़त्म होने तक क़याम कर रहे हैं। ओटावा गैटिनम होटल एसोसिएशन के सदर ने कहा है कि कुछ मुज़ाहिरीन होटलों में अपने क़याम में तौसी कर रहे हैं या आने वाले हफ्ते के आखिर में दोबारा बुक करने का मुतालबा कर रहे हैं। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने पीर को कहा कि वो इसमें मुलव्विस किसी शख्स से मुलाकात नहीं करेंगे। इन इत्तलात का जिक्र करते हुए कहा कि कुछ शुरका को मकामी कारोबारी इदारों को हिरासा करते, नाजी परचम लहराते, रिहायशी लॉन में रफ़ा हाजत करते और बेघर अफराद से खाना चोरी करते देखा गया है। ओटावा पैरामेडिक एसोसिएशन ने इत्तला दी है कि काफिले में एक ट्रक से एम्बुलेंस पर पत्थर फेंके गए हैं। एहतजाज काफिले फ्रीडम कॉन्वॉय के पीछे मौजूद ग्रुप कनाडा यूनिटी का आगाज़ 2019 में पाइपलाइन के हामी काफिले के दौरान ओटावा में हुआ था, लेकिन वबा शुरू होने के बाद वो कोविड मुखालिफ पाबंदियों के एहतजाज में तब्दील हो गया था।
कनाडा के सूबे क्यूबेक में वैक्सीन न लगवाने वालों पर टैक्स लगाने का ऐलान तनकीद पर वापस ले लिया गया। क्यूबेक सूबे में गैर वैक्सीनेटेड दस फीसद आबादी पर हेल्थ टैक्स का मंसूबा पेश किया गया था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद तीस लाख से तजावुज़ कर गई। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद तीस लाख पचपन हज़ार आठ सौ छब्बीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें तैंतीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर हो गईं। मुल्क भर में अट्ठाईस लाख बारह हज़ार दो सौ अठहत्तर से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। कनाडा के ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद दस लाख तैंतीस हज़ार दो सौ चौरानवे तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार चार सौ चवालीस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद आठ लाख इकसठ हज़ार आठ सौ इक्यानवे है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद तेरह हज़ार दो सौ तेईस तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में चार लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ तिहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार पाँच सौ छियासठ अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद तीन लाख चौबीस हज़ार छः सौ पंद्रह है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार छः सौ सोलह है।
तालिबान और कतर के दरमियान होने वाले मुआहिदे के काबुल एयरपोर्ट से चार्टर परवाज़ों के ज़रिए गैर मुल्कियों का इनखला दोबारा से शुरू होगा। काबुल एयरपोर्ट से कतर एयरवेज़ की हफ्ते में दो चार्टर परवाज़ें चलाई जाएंगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफगानिस्तान से गैर मुल्कियों के इनखला के लिए तालिबान और कतर के दरमियान मुआहिदा हो गया। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक मुआहिदे के काबुल एयरपोर्ट से चार्टर परवाज़ों के ज़रिए गैर मुल्कियों का इनखला दोबारा से शुरू होगा। काबुल एयरपोर्ट से कतर एयरवेज़ की हफ्ते में दो चार्टर्ड परवाज़ें चलाई जाएंगी। चार्टर्ड परवाज़ों से अमरीका और दीगर ममालिक अपने शहरियों को अफगानिस्तान से निकालेंगे। उन परवाज़ों के ज़रिए जान के ख़तरे से दो चार अफगानों का भी इनखला कराया जाएगा। कतरी वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान अल सानी ने तालिबान से मुआहिदे की तस्दीक कर दी है। दूसरी जानिब तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद पहली बार यूनिवर्सिटीज़ खुल गई और तालिबात को बुर्का पहनने की लाजमी शर्त के साथ जामियात में आने की इजाज़त दे दी गई। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक तालिबान हुकूमत के वज़ीर बराए आला तालीम के ऐलान के बाद आज कई इलाकों में यूनिवर्सिटीज़ खुल गई, जबकि सर्द इलाकों में तदरीसी अमल छब्बीस फरवरी से शुरू होगा। आज पहले रोज़ तालिबात की हाज़िरी नहायत कम रही। तालिबान ने लड़कियों को बुर्का पहनकर आने की हिदायत की है, जबकि उनके लिए अलहदा क्लासों का भी इंतज़ाम किया गया है। अफगानिस्तान में तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद से जामियात बंद थी, जिसकी वजह तालिबान ने तालिबात के लिए अलहदा असातिज़ा और क्लासों का इंतज़ाम करना होना बताया था। जामियात तो खुल गई, ताहम अफगानिस्तान में अब तक लड़कियों के सेकेंडरी स्कूल बंद हैं। तर्जुमान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने मुल्क भर में लड़कियों के स्कूल नए अफगान साल की इब्तिदा यानी उनतीस मार्च से खोलने का ऐलान किया था। वाज़ेह रहे कि आलमी क़ुव्वतों ने तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने के लिए लड़कियों की तालीम, ख़वातीन की मुलाज़मतों में वापसी और काबीना में तमाम तबक़ात की नुमाइंदगी से मशरूत किया था।
अमेरिका ने हौसी बागियों के हमलों के ख़िलाफ़ मुत्तहिदा अरब इमारात को मदद फ़राहम करने के लिए जंगी बहरी जहाज़ और जदीद लड़ाका तैयारे मुत्तहिदा अरब इमारात भेजने का फ़ैसला किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीका ने जंगी बहरी जहाज़ और लड़ाका तैयारे मुत्तहिदा अरब अमारात भेजने का ऐलान किया है। अमरीका ने हौसी बागियों के हमलों के ख़िलाफ़ मुत्तहिदा अरब अमारात को मदद फराहम करने के लिए जंगी बहरी जहाज़ और जदीद लड़ाका तैयारे मुत्तहिदा अरब अमारात भेजने का फ़ैसला किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात में अमरीकी सिफारत खाने की जानिब से जारी बयान के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में जंगी जहाज़ और लड़ाका तैयारे भेजने का फ़ैसला अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन और अबू ज़ैबी के वली अहद मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान के दरमियान टेलीफोन पर गुफ्तगू के बाद किया गया। अमरीकी दिफाई सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन ने भी टेलीफोनिक गुफ्तगू में अबू ज़ैबी के वली अहद मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान को कहा कि वाशिंगटन अपने हिमायती अबू ज़ैबी में उनके मुतालबे से कबल मिसाइल तबाह करने की गाइड यू एस एस कोल भेजेगा। उन्होंने कहा कि इस इमदाद का मकसद ये वाज़ेह करना है कि अमरीका देरीना हिकमत अमली के तहत अपने शराकतदार यू ए ई के साथ खड़ा है।
अमरीकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने फाइजर के बाद कोरोना के खिलाफ मौसर मॉडर्ना वैक्सीन के इस्तेमाल की भी मंजूरी दे दी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अमरीकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने फाइजर के बाद कोरोना के खिलाफ मौसर मॉडर्ना वैक्सीन के इस्तेमाल की भी मंजूरी दे दी। फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के जारी करदा बयान के मुताबिक अमरीकी दवासाज कंपनी का मुकम्मल जायज़ा लेने और वैक्सीन की तैयारी की जाँच करने के बाद मंजूरी दी है। ये मंजूरी मॉडर्ना की जानिब से जमा कराए गए डेटा की तफसील से जायज़े और नज़रसानी के बाद अमल में आई, जिसमें वैक्सीन की मुकम्मल अफादियत की तस्दीक हुई। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद अड़तीस करोड़ से तजावुज़ कर गई है। दुनिया भर में कोरोना से होने वाली अमवात की तादाद सत्तावन लाख आठ हज़ार उनसठ से तजावुज़ कर गई। सैंतीस करोड़ तिरानवे लाख सड़सठ हज़ार एक सौ दो अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं, जबकि तीस करोड़ तैंतीस लाख छियासठ हज़ार दो सौ बीस अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीका में कोरोना वायरस के मुतासरा अफराद की तादाद सात करोड़ पैंसठ लाख सोलह हज़ार दो सौ दो हो गई, जबकि नौ लाख तेरह हज़ार नौ सौ चौबीस अफराद कोरोना वायरस से हलाक हो चुके हैं। भारत में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद चार करोड़ सोलह लाख तीस हज़ार अठारह सौ पिचासी से ज़ायद हो गई, जबकि चार लाख सत्तानवे हज़ार नौ सौ छियानवे हलाकतें हो चुकी हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात सतासी हज़ार छः सौ चौदह तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस एक करोड़ सत्रह लाख बाईस हज़ार चार सौ तिरासी हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में सड़सठवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार नौ सौ इकतालीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद छः लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ पच्चीस तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.